एक सिंपल सवाल है, सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए, क्या सिंपल सवाल है, कि जो भरतियां हो रही थी, वो भरती होगी की नहीं होगी, सवाल नमबर एक, सिंपल बात है, पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे, बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया, और पिछले दो साल में, अब तीसरा साल है, 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई, बहाना क्या दिया गया, बहाना दिया गया कि कोरोना था, इसलिए भरती नहीं किये, हाई मोदी जी, कोरोना था तो चुनाव लर लिए, बंगाल में जाकर के दीदी ओ, दीदी कर लिए, सब जगा चुना हो गया, उत्तर प्रदेश का चुना हो गया, बुल्डोजर बाबा आगे, लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई, यह बैमानी है कि नहीं है, रोजगार देने में कोरोना है, अचुनाव लरने में कोरो लाख यह बहाली नहीं कर रहे हैं, डेर लाख बहाली यह करेंगे कि नहीं करेंगे, इसको यह नहीं बता रहे हैं, उपर से यह नया योजना ले करके आ गए हैं, तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है, बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था, कहां मम्मी दूद प उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे